आज हम सीखेंगे ब्याज के बारे में। ऐसी कई स्थितियाँ हैं जब हमें हमारे पास जितनी धनराशि है, उससे अधिक धनराशि की आवश्यकता होती है। जैसे किसी व्यापारी को नया व्यापार शुरू करने के लिए, दुकानदार को नया सामान खरीदने के लिए, किसान को नए बीज एवं खेती का सामान खरीदने के लिए उनके पास पर्याप्त धनराशि नहीं होती। ऐसी स्थिति में वे बैंक, डाकघर जैसी संस्था या किसी व्यक्ति से धनराशि उधार लेते हैं। उधार ली जाने वाली या दी जाने वाली धनराशि को हम मूलधन यानी प्रिंसिपल कहते हैं। धनराशि उधार देने वाला यानी लेंडर और उधार लेने वाला यानी बोरोवर कुछ शर्तों पर सहमत होते हैं, जैसे लौटाते समय मूलधन के साथ कितनी अतिरिक्त धनराशि लौटानी होगी इत्यादि। इस अतिरिक्त धन को हम ब्याज यानी इंटरेस्ट कहते हैं। ब्याज अक्सर निश्चित समय के लिए मूलधन के प्रतिशत के रूप में दिया जाता है, जैसे 12 प्रतिशत प्रतिवर्ष का अर्थ है मूलधन के प्रत्येक सौ रुपए पर एक वर्ष के लिए बारह रुपए ब्याज होगा। मूलधन और ब्याज को जोड़कर लौटाने की कुल धनराशि को मिश्रधन यानी अमाउंट कहा जाता है। जब हम बैंक में धनराशि जमा करते हैं तो बैंक भी हमें इस पर कुछ ब्याज देती है, जो कि समय और ब्याज की दर पर निर्भर करता है। जब हम ब्याज की बात करते हैं तो ये दो प्रकार के होते हैं, साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट और चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंड इंटरेस्ट। पिछली कक्षा में हमने साधारण ब्याज के बारे में समझा। चलिए इसका पुनः अवलोकन करें। मान लीजिए हम बैंक से हज़ार रुपए दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से उधार लेते हैं। चलिए इस स्थिति में साधारण ब्याज की धनराशि कितनी होगी यह पता करें। यहाँ ब्याज की दर दस प्रतिशत वार्षिक है, यानी कि सौ रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज दस रुपए है। इस तरह से एक रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज दस बटे सौ रुपए होगा। इसी तरह हज़ार रुपए पर एक वर्ष के लिए ब्याज दस बटे सौ रुपए गुना हज़ार बराबर सौ रुपए होगा। चूँकि एक वर्ष के लिए साधारण ब्याज सौ रुपए है, इसलिए दो वर्ष के लिए ब्याज होगा दो गुना सौ रुपए बराबर दो सौ रुपए। साधारण ब्याज हम आई बराबर पी गुणा आर गुणा टी बटे सौ इस सूत्र से भी प्राप्त कर सकते हैं, जहाँ आई साधारण ब्याज है, पी मूलधन है, आर ब्याज की दर और टी समय है। इस तरह से आय बराबर हज़ार रुपए गुणा दस बटे सौ गुणा दो बराबर दो सौ रुपए है। इस तरह से व्यापारी द्वारा लौटाए जाने वाला मिश्रधन ए होगा मूलधन धन ब्याज बराबर हज़ार रुपए धन दो सौ रुपए बराबर एक हज़ार दो सौ रुपए।
तो आज हमने सीखा ब्याज के बारे में। अगले वीडियो में हम सीखेंगे चक्रवृद्धि ब्याज।